हेलो गाईज स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए योट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे तो गाईज अगर आप लोग ग्रो एप से अपना डिमेट अकाउंट ओपन कराएं हैं और आप पहली बार यहां ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो कैसे करना है ठीक है तो वही चीज आज के वीडियो पे मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ और अगर हां आप ग्रो एप से अपना डिमेट अकाउंट ओपन नहीं किये हैं तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाईए लिंक लिक किजे और अपना डिमेट अकाउंट ओपन करिए और ग्रो एप से अपना जर्ने स्टार्ट करिए बिल्कुल फ्री है डिमेट ठीक है तो जल्दी सजाएए और open करिए अब हम समझते हैं कि कैसे हम grow app से पहली बार trading करेंगे तो चलिए बीना किसी देरी के हम grow app के dashboard पे चलते हैं वैल अगर आप दिखेंगे गाईस तो हमारा grow app का dashboard कुछ इस प्रकार का दिखता है अब आपको सिंपली सर्च बार में जाना है तो आपको सर्च बार कौन सा है आपको सर्च बार यह है बिल्कुल टॉप पे ठीक है टॉप पे आपको सर्च करना है आपको सर्च करना है कोई स् नहीं आपको पता है. तो जैसे कि मैं पहली बार trading करना चाहता हूँ Jometo के. तो मैं यहां simply Jometo search कर दूँगा. जैसी मैंुं यहाँ Jometo search करूँगा, Jometo का stocks आ चाहेगा. मैं simply उसको click करूँगा. Click करने के बाद देखिए नीचे पर मुझे buy और sell का options दिखाई दे रहे हैं तो यह depend करता है आपके उपर कि आप क्या करना चाहते हैं आप buy करना चाहते हैं कि sell करना चाहते हैं sell करेंगे तो price नीचे गिरेगी तो आपको profit होगा buy करेंगे तो price उपर जाएगी तो आपको profit होगा तो तो अभी मैं buy का view बनाना चाहता हूँ यानि कि मैं यह चाहता हूँ कि यह stock उपर जाए तो मुझे profit हो तो मैं simply buy के options को click करूँगा buy के options को click करने के बाद यह उपर top पे आपको delivery और intraday का options दिखाई दे रहा होगा तो delivery और intraday means समझ जाते हैं होता क्या है अगर आप delivery के options को click करेंगे तो आप आज खरीत के इसको stock को अपने पास lifetime के लिए hold करके रख सकते हैं यह depend करता है आपके उपर आप आज खरीत के आज भी बेच सकते हैं या आप आज खरीत के एक मेरे बाद बेच सकते हैं या आप आज खरीत के पास साल बाद भी बेच सकते हैं तो यह होता है basically delivery एक होता है sir intraday intraday मतलब की आप आज खरीत के आज ही बेचेंगे और अगर आप बेच नहीं पाए टाइम से पहले 3-15 से पहले तो आपका broker आपका order कट कर देगा तो basically intraday मतलब कि आज खरीदो और आज बेचो और delivery याने कि आप आज खरीद के lifetime अपने पास hold करके रख सकते तो अभी मैं intraday trading करना चाहता हूँ तो मैं simply intraday के options को click कर दिया उसके बाद आपको quantity NSE आप कितना share buy करना चाहते हैं तो अभी हम simple एक share buy करना चाहते हैं ठीक है तो यहाँ मैंने एक add कर दिया आप जितना भी share buy करना चाहते हैं वो कर सकते हैं आपके उपर है उसके बाद यह price पे आपका market ही रहेगा कैसे होगा हमने कौन से रेंज पेंटरी किया था 75 रुपए 80 पैसे के रेंज पेंटरी किया है अब prices के उपर रहेगा तो हमको profit होगा और prices के नीचे रहेगा तो हमको नुकसान होगा ठीक है simple process ओके अब ठीक है आपको profit हो गया आपको sufficient profit हो गया, या आपको loss हो गया, ठीक है, आप जितना चाहते थे, उतना आपको loss हो गया, अब आपको यहाँ से exit होना है, तो कैसे exit होना है, जो आपका profit नुकसान चलते रहएगा, उसी COP को simply click करना है, ग्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, exit के option में आना है, exit के options में इधर आपको कुछ भी नहीं करना है Simply Sell के Options को क्लिक कर देना है आप बाहर ठीक है आप Market से बाहर अब यह Price की तरह भी नीचे गिर जाया कुछ भी हो जाया आपको फरक पड़ने वाला नहीं है और देखिए हमको 0.20 पैसे का Loss भी हो गया तो बेसिकली ये प्रोसेस है गाईस Grow App से पहली बार ट्रेडिंग करने का और यहां से एक्जिट होने का काफी कमाल का ये फीचर्स है आप एक दुबार ये वीडियो देखिए और दो तिन बार दिखिए नहीं समझ आएगा तो आप मुझे कॉमेंट बॉक्स पर कॉमेंट कर सकते हैं लेकिन समझ आज आना चाहिए ठीक है ओके और डिमेट अकाउंट ओपन कराईए और जर्नी स्टार्ट कीज़़ए ठीक है चलिए बाया